इससे प्रीवियस जो हमने लेक्चर दिया था उसमें हमने क्या पढ़ा था आपका बेसिक हाइड्रोलिसिस ऑफ ईस्टर, ठीक। तो अब हम यहाँ पर को पढ़ रहे हैं, बचा था उसका portion acidic hydrolysis of ester, ठीक। ईस्टर जानते हो, R C O R dash water के साथ इन द एसिडिक मीडियम हम क्या करते हैं, इसका हाइड्रोलिसिस करते हैं, तो that is converted into किसमें, फिर वही बनेगा वही कार्बोक्सिलिक एसिड एंड क्या बनेगा आपका अल्कोहल्स बनेंगे, ठीक है। तो मैकेनिज्म कैसे होती है देखो, इसमें जो एसिडिक मीडियम में होता है तो एच पॉजिटिव अटैक करेगा, ठीक है। तो कहाँ करता है ये एच पॉजिटिव का lone pair of electron H positive पे अटैक करेगा, क्या बनेगा फिर आपका आर सी दिख रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका डबल बॉन्ड ओ एच ऐसा ही रहा, ओ आर डैश ऐसा ही रहा, ऑक्सीजन में पॉजिटिव चार्ज आ गया, ठीक हो गया। फिर इसके बाद क्या हुआ आपका, देखो ये बॉन्ड फिर ऐसे पोलराइज हुआ, वाटर इसमें कहाँ पर जुड़ेगा कार्बन में, तो ये कैसा हुआ, ये नेगेटिव हो गया, ये कैसा हो गया पॉजिटिव। तो जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ से अटैच हो गए फिर आपके कार्बन से, ऑक्सीजन के दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक। तो क्या बन गया आपका देखो C R O H O R dash ऐसा ही रहेगा, और क्या होगा आपका ये प्लस और आर एच एच ऐसा ही रहेगा, ठीक है। फिर इसमें से क्या निकल जाएगा, यहाँ से, यहाँ से तो निकलेगा क्या एच पॉजिटिव, वो कहाँ जाके जुड़ता है इस वाले लोन पेयर पे, किसमें, जो ऑक्सीजन का लोन पेयर है। तो क्या हो जाएगा देखो C R O H O H और यहाँ आके अटैच हो गया, तो ये यहाँ से प्लस यहाँ पर आ गया, ठीक हो गया। और लास्ट में क्या हो गया, ये अल्कोहल निकल गया, दिख रहा है आर डैश ओ एच निकल गया। तो क्या बचा आपका देखो R C O H O H और प्लस, और लास्ट में यहाँ से क्या निकल जाएगा, एक जगह से एच प्लस निकल जाएगा, कहीं से भी निकाल दो यहाँ से या वहाँ से, तो ये क्या हो गया आपका ओ नेगेटिव, तो सी नेगेटिव सी और ये डबल बॉन्ड हो गया, आर सी डबल बॉन्ड ये नीचे वाला है O O H minus H positive, ठीक हो गया। और इसका भी कैसे स्टडी किया जाता है कि ये वाला बॉन्ड ब्रेक हुआ है, जैसे कि हमने बेसिक हाइड्रोलिसिस में किया था, क्या किया था आपका कार्बन लेबलिंग की है, तो एसिडिक मीडियम में भी ये प्रूव होता है कि कौन सा बॉन्ड ब्रेक होता है आपका, सी और ओ के बीच का बॉन्ड ब्रेक होता है। और सेकेंड वन कैसे हमने वो लिया था, कायरल लिया था कोई ईस्टर, और हमने क्या देखा था कि जो कॉन्फ़िगरेशन है कार्बन का वो रिटेन रहता है, उसमें कोई चेंज नहीं है। तो that also indicate that the carbon oxygen bond cleave in acidic hydrolysis of ester also, ठीक है। Next one is ammonolysis of ester. Ammonolysis of ester means the reaction of ester with ammonia और it gives क्या amide बनाता है, ठीक है। तो यहाँ O C two H five की जगह क्या आ जाएगा एन एस टू, और C two H five O H क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, ठीक है। Mechanism is very simple, C S three C O C two H five, this is ester. When it reactive with ammonia, this is ammonia, the lone pair of electron, so the C O bond polarize in such a manner then oxygen contain a negative charge, तो ये negative and carbon is positive, then lone pair of electron attracts to, मतलब carbon attracts toward the lone pair of electron of nitrogen and carbon nitrogen bond formation takes place, ठीक है। सो क्या बना C S three C single bond O negative O C two H five and N H three positive and finally one H positive from here, ठीक है।
या it means it also converted into N S two और यहाँ एच आर पॉजिटिव आ गया, ये नेगेटिव है, एच पॉजिटिव निकल जाएगा, यहाँ जाएगा तो क्या बना आपका C S three C O H O C two H five N S two. और फाइनली क्या है आपका O C two H five is a good leaving group, so it remove, मतलब कार्बन और ऑक्सीजन बॉन्ड क्लीव होगा, कैसे ऐसे ही होगा, ऑक्सीजन is high electronegative तो वो नेगेटिव हो जाएगा और यहाँ से क्या निकल जाएगा एच पॉजिटिव। तो क्या हो गया है C two H five O negative H positive C two H five O H और बचा क्या आपका C S three C O N S two. तो this is known as ammonolysis of ester. तो एमोनोलिसिस होने पर क्या बनता है आपका esters are converted into amides में, ठीक। नेक्स्ट एक पॉइंट और रह गया आपका hydrolysis of amides. Hydrolysis of amides में क्या है आपका, देखो एमाइड क्या है R C O N S two. Hydrolysis means when it react with water in acidic और basic condition, the N S two group of amide is replaced by hydroxyl group, ठीक है। तो this is a nucleophilic substitution reaction in which O N S two group is replaced by O H negative group, ठीक। तो क्या बनेगा आपका R C O H plus N S three बनता है और that is finally it, uh, converted into R C O negative negative और एन एच फोर पॉजिटिव, ठीक। तो this is the mechanism of acidic hydrolysis. R C O N S two amide, H positive, it attacks at the lone pair of electron here. Uh, तो क्या बनेगा आपका R C double bond O H and N S two. फिर फाइनली क्या होगा, सी डबल बॉन्ड है तो ये क्या होगा आपका ऐसे क्लीव हो जाएगा, ये नेगेटिव हो जाएगा मतलब न्यूट्रल हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये लोन पेयर अपना यहाँ दे देगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। तो क्या बना आपका R C O H double bond N H two, ठीक। या ऐसा भी लिख सकते हैं आपका, देखो यहाँ प्लस यहाँ भी है यहाँ भी है, तो इसको इसका जब बीच का रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर है इस तरीके से भी लिख सकते हैं R C O H N S two और बीच में प्लस, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट इसी को आगे लिख रहे हैं, देखो जो ये लास्ट में था आपका R C double bond O H N S two दिख रहा है, R C double bond O H N S two, ये प्लस था तो ये बॉन्ड ऐसे क्लीव हो जाएगा, ये प्लस है क्योंकि इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा तो ये न्यूट्रल हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। वाटर का ऑक्सीजन के लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन कहाँ अटैच हो जाएंगे, फिर आपके कार्बन पे अटैच हो जाएंगे। क्या बन गया R C O H N H two और ये क्या हो गया आपका ओ एच एच प्लस हो गया। और फिर यहाँ से क्या हो गया आपका, ये अमोनिया निकल गया, दिख रहा है ये एच पॉजिटिव यहाँ से निकल गया, एन एस टू नेगेटिव यहाँ से निकल गया, अमोनिया निकल गया। क्या बचा फिर आपका R C double bond O H और फाइनली ये दोनों मिलके क्या बना देते हैं R C O O negative N H four positive, ठीक। तो this is acid catalysed क्या है आपका हाइड्रोलिसिस ऑफ एमाइड्स, ठीक। ऐसे ही बेस का भी होता है, बेस में और भी सिंपल है, देखो amide है R C O N S two, base मतलब ओ एच नेगेटिव, कैसे अटैक करेगा आपका, ये ऐसे पोलराइज हुआ, ये नेगेटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया, ओ एच नेगेटिव है तो अटैक कार्बन से अटैच हो गया, तो R C O H N S two और क्या हो गया ओ नेगेटिव, और फाइनली क्या निकल गया अमोनिया। कैसे निकला यहाँ से, ये ओ एच बॉन्ड क्लीव हो गया, यहाँ से सी एन एस टू हो गया तो ये नेगेटिव हो गया, यहाँ से ये पॉजिटिव, ये क्या बन गया आपका अमोनिया, और क्या बचा आपका R C double bond O O negative plus ammonia, ठीक है। या आप सीधे लिखना चाहें हाँ इतना ही बनेगा, ठीक है, अमोनिया बनता है उसमें।